अक्टूबर 2020 आज की साकार मुरली है, जिसकी सात मुख्य बातों को हम पहले देखेंगे। नंबर एक, मीठे बच्चे, नाजुकपना भी देह अभिमान है। नाजुकपना भी देह अभिमान है। रूसना, रोना, ये सब आसुरी संस्कार तुम बच्चों को, बच्चों में नहीं होने चाहिए। रूसना भी नहीं,
रोना भी नहीं।
रोना भी नहीं, रूठना भी नहीं। ये मैं नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, शारीरिक अक्षमता है, अलग बात है। कर सकता हूं परंतु मैं नहीं करता। उनसे तो आराम वाले काम कराते हैं, मेरे से मुश्किल मुश्किल काम कराते हैं। ये नाजुकपन। दुख सुख मान अपमान सब सहन करना। दुख सुख मान अपमान सब सहन करना है। नंबर दो, जब देह अभिमान के कारण एक दो की खामियां देखते हैं, एक दो की खामियां देखते हैं, तब सर्विस में ढीलापन आ जाता है। और वो खामियां दूसरे में देख रहे हैं वो हमारे में आ जाती है। नंबर तीन, बाप जहां भी सर्विस पर जाने के लिए बोले झट हाजिर होना है, झट हाजिर होना है। नहीं माना तो, नहीं माना तो
मिलिट्री नहीं कहेंगे,
मिलिट्री में तो ऑर्डर is order,
तुरंत
और हमें नौकरी से निकाल देंगे।
सस्पेंड।
क्या क्या बड़े से बड़ी गवर्नमेंट बेहद के बाप का ऑर्डर मिलता है, जिसका राइट हैंड कौन है?
धर्म
धर्म। अब उनकी श्रीमत पर ना चलने से फिर क्या होगा?
गिर पड़े।
फिर पतित बन जाएंगे, सुधर नहीं सकेंगे, श्रेष्ठ बन नहीं सकेंगे। नंबर पांच, संगम पर श्री कृष्ण की आत्मा ने सबसे अधिक पुरुषार्थ किया, इसलिए उनका नाम कहते भी हैं ज्ञान, उनके ज्ञान, भक्ति और वैराग्य। ज्ञान, भक्ति और वैराग्य। ज्ञान आधा कल्प चला, सतयुग त्रेता क्या चला?
या
ज्ञान चला। फिर भक्ति शुरू हुई द्वापर कलयुग में। अब तुमको ज्ञान मिलता है तो क्या होगा? किससे?
भक्ति
भक्ति से वैराग्य आ जाता है। ज्ञान से वैराग्य नहीं, ज्ञान मिला तो भक्ति से वैराग्य आ जाता है। फिर सतयुग त्रेता ज्ञान चलता है, फिर द्वापर कलयुग भक्ति चलती है। जब भक्ति हमारे जीवन में होती है तो ज्ञान का अभाव रहता है। नंबर छह, बिल्कुल सिंपल रीति और धीरे से बैठ समझाना चाहिए। धीरे का मतलब धीरे से, जल्दीबाजी नहीं, आराम से उसे समझाओ, एक एक बात। सारी बातें जरूरी नहीं कि अभी ही सारी समझानी है। जो देही अभिमानी होंगे वही अच्छा समझा सकेंगे, क्योंकि देह अभिमान में तो झमेले बहुत है, काम बहुत है, फुर्सत नहीं है। फुर्सत
नहीं
अगर सात नंबर, गद्दी संभालने लायक कोई को आप सम्मान नहीं बनाया, टीचर बहन कोई है, गद्दी संभालने लायक कोई को आप सम्मान नहीं बनाया तो बाप समझेंगे कोई काम के नहीं, कोई काम के
नहीं।
सर्विस नहीं की अभी तक इसने। समझ गए बात?
हम्म सर्विस नहीं।
क्या समझ में आया?
मतलब बाबा कह रहे हैं कोई काम नहीं किया तो सर्विस नहीं।
बाप समझेंगे कोई काम के नहीं।
हम्म,
बाप समझेंगे कोई काम के नहीं।
क्या काम ना करने पर समझेंगे?
बाबा को सर्विस ना कर मैसेज नहीं दिया।
सर्विस कर
यदि आपने पीछे अपनी गद्दी संभालने लायक किसी को नहीं बनाया, वे बहन जी कहीं चली जाए, बहन जी को कहीं जाना पड़े, पीछे कोई मुरली सुना ना सके, पीछे कोई कोर्स करा ना सके, पीछे कोई सेवा कर ना सके, तो समझ लेंगे ये बहन जी बेकार है, इसने कोई सेवा ना करी।
हम्म।
समझ में आई ये बात?
हाँ जी।
कितना खराब बाब है।
कल बाबा भाई बाबा ने कहा था ना कि एक ही पति भ्रष्टाचारी आत्मा होगी सृष्टि पर तो श्री कृष्ण जन्म नहीं होगा।
हम्म
आप आप आते जाते रहोगे, उनकी उनके माँ बाप भी चाहिए श्री कृष्ण के।
हम्म हम्म
तो फिर आप कहते हो श्री कृष्ण जन्म ले लिया, तो अभी तो भ्रष्टाचार लोग अभी बहुत फैला हो, कैसे आ सकता श्री कृष्ण?
हम्म।
लिया तो पति शरीर से ना उसने। उसके माता पिता तो
उसके माता पिता भी पावन होंगे ना।
हाँ
सूर्य रमेश्वरी के हिसाब से उसके माता पिता जब पावन होंगे तब वो जन्म देंगे।
तो अभी तो अभी तो भ्रष्टाचार बहुत है,
अभी तो सारे पापी हैं, भ्रष्टाचारी हैं, क्योंकि ये लाइनें नहीं सुनते ध्यान से तो ऐसे होता है। ध्यान से सुना कि कल अच्छी तरह स्पष्ट किया कि जैसे जैसे पावन बनते जाएंगे पतित कम होते जाएंगे ना। अब आपके पाप एक दिन तो लास्ट डे तो सारे पाप खत्म नहीं होंगे। अब जितने रोजाना दिन बीतते जा रहे हैं तो पाप, पाप सबके ही खत्म होते जा रहे हैं ना।
कम हो।
फिर उनको रिसीव करने वाले कौन होंगे? छी छी। कल की मुरली में कहा उनको रिसीव पावन तो नहीं करेंगे, छी छी करेंगे ना। तो जो छी छी पना थोड़ा रहा तभी तो फिर आगे कहा कि रावण के राज्य है, कृष्ण का जन्म रावण के राज्य में होता है। मुरली को बहुत ध्यान से समझना होता है और केवल एक मुरली को नहीं पढ़ना होता है, उस मुरली के साथ पिछली मुरलियों को भी जोड़ना होता है, क्योंकि एक मुरली में बाबा सब कुछ नहीं बताते।
नहीं सब
इसलिए पिछली मुरली का भी एक मैंने स्टेंजा उसमें जोड़ा ताकि समझ में आ सके। अब एक मुरली को पढ़ के, अब ये जो मुरली साकार मुरली है ये उनहत्तर की है और इसमें कहा कि आगे चल के समझेंगे। कब समझेंगे? जब सारी मुरलियों को जोड़ेंगे। एक मुरली में बाबा ने सब कुछ नहीं बता दिया। यही तो सबसे बड़ी कमी रह जाती है ज्ञान को समझने और समझाने।
सब।
ओम शांति।
मीठे बच्चे, नाजुकपना भी देह अभिमान है। रूसना रोना ये सब आसुरी संस्कार तुम बच्चों में नहीं होने चाहिए। दुख सुख मान अपमान सब सहन करना है। प्रश्न, सर्विस में ढीलापन आने का मुख्य कारण क्या है? जब देह अभिमान के कारण एक दो की खामियां देखने लगते हैं तब सर्विस में ढीलापन आता है। आपस में अनबनी होना भी देह अभिमान है। मैं फलाने के साथ नहीं चल सकता, मैं यहाँ नहीं रह सकता, ये सब नाजुकपना है। ये बोल मुख से निकलना माना, निकलना माना कांटे बनना, नाफरमान बरदार बनना। बाबा कहते बच्चे तुम रूहानी मिलिट्री हो, इसलिए ऑर्डर हुआ तो फौरन हाजिर होना चाहिए। कोई भी बात में आनाकानी मत करो। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। बच्चों को पहले पहले ये शिक्षा, बच्चों को पहले पहले ये शिक्षा मिलती है कि अपने को आत्मा निश्चय करो, अपने को आत्मा निश्चय करो, देह अभिमान छोड़ देही अभिमानी बनो।
आत्मा।
देह अभिमान छोड़कर क्या बनो कि देही अभिमानी बनो।
देव।
हम आत्मा हैं, देही अभिमानी बने तभी तो बाप को याद कर सके, क्योंकि जब तक देही अभिमानी नहीं बनेंगे तब तक बाप को याद नहीं कर सकते। वो है अज्ञान काल, वे है अज्ञान काल और ये है ज्ञान काल।
अज्ञान।
ज्ञान तो एक ही बाप देते हैं जो सर्व की सदगति करते हैं, जो सर्व की सदगति, क्योंकि बाबा एक दो की सदगति नहीं, सब की सदगति करने के लिए आए हैं।
सर्व।
और वो है निराकार, अर्थात उनका कोई मनुष्य आकार नहीं, उनका कोई मनुष्य आकार नहीं। जिसको मनुष्य का आकार है उनको भगवान नहीं कह सकते।
अब आत्माएँ तो सब निराकारी ही हैं, परंतु देह अभिमान में आने से अपने को आत्मा भूल गए हैं। अब बाप कहते हैं तुमको वापस जाना है, तुमको वापस जाना है।
वापिस
अपने को आत्मा समझो, आत्मा समझ बाप को याद करो, तब जन्म जन्मांतर के पाप भस्म हो, भस्म हो। और कोई उपाय नहीं। आत्मा ही पतित, आत्मा ही पावन बनती है, और कोई उपाय नहीं है। बाप ने समझाया है पावन आत्माएँ हैं सतयुग त्रेता में, सतयुग त्रेता में पतित आत्मा फिर रावण राज्य में बनती है।
त्रेता
सीढ़ी में भी समझाया है, सीढ़ी के चित्र में भी समझाया है, जो पावन थे वही पतित बने हैं।
समझा।
पांच हजार वर्ष पहले तुम सब आत्माएँ कहाँ थे,
शांति धाम।
कैसे थे?
पावन पवित्र
उनको, उसको कहा ही जाता है निर्वाण धाम। निर्वाण धाम माना
शांति धाम।
वाणी से परे।
वाणी से परे, जहां आवाज ही नहीं, वहां पर आवाज नहीं। सूक्ष्म वतन में भी आवाज नहीं है,
वहाँ संकल्प,
आकाश का परे।
हाँ, वहां संकल्प है।
वहाँ संकल्प
और निर्वाण धाम में
कोई संकल्प नहीं।
कोई संकल्प।
संकल्प भी नहीं।
कोई नहीं बोल सकता
हम्म।
बोलना पाप, <laughs> बोलना तो दूर, सोचना पाप।
<laughs> जुल्म है, हिल भी नहीं सकते।
परम धाम में सोच भी नहीं सकते, हिल भी नहीं सकते, नो मूवमेंट।
हम्म। हाँ, ना।
सूक्ष्म वतन में तो घूम फिर सकते, चल सकते, सोच सकते, परंतु परम धाम में तो डेड साइलेंस, जैसे मुर्दा हिलता नहीं है ऐसे ही वहां पर कोई हिलना नहीं। यहाँ मुर्दे में फिर भी परिवर्तन आएगा, गलेगा, सड़ेगा, परंतु वहां कुछ नहीं हो, जैसे कहते
जैसे का तैसा।
प्योर।
हैं। उसको कहा जाता है निर्वाण धाम। फिर कलयुग में पतित बनते हैं तब चिल्लाते हैं, हे पतित पावन आओ। बाबा समझाते हैं, बच्चे मैं जो तुमको ज्ञान दे रहा हूं पतित से पावन होने का, वो सिर्फ मैं ही देता हूं,
हम्म।
वो सिर्फ मैं ही देता हूं।
नहीं दे
जो फिर प्राय लोप हो जाता है।
लोभ
बाप को ही आकर सुनाना पड़ता है। यहाँ मनुष्यों ने अत्था शास्त्र बनाए हैं, अत्था शास्त्र बनाए हैं।
सा
सतयुग में कोई शास्त्र होता नहीं।
होता
वहाँ भक्ति मार्ग रिंचक भी नहीं, जरा सी भी नहीं। अभी बाप कहते हैं तुम मेरे द्वारा ही पतित से पावन बन सकते हो। मेरे ही द्वारा तुम पतित से पावन
बन
बन सकते
बन सकते हो। पावन दुनिया जरूर बननी ही है। मैं तो बच्चों को ही आकर राजयोग सिखाता हूं। किसको सिखाते हैं?
बच्चों।
और किसी से बात नहीं करते।
हम्म,
दैवी गुण भी धारण करने हैं, दैवी गुण भी धारण करने हैं।
धारण।
रूसना, रोना, ये सब आसुरी स्वभाव है। रूसना, रोना, बाप कहते दुख, सुख, मान, अपमान सबको सहन करना है। ठीक है, सहन करना है।
हम्म,
दुनिया वाले क्या कहते हैं? यश, लाभ, मान, अपमान, सुख, दुख, ये छह चीजें विधि हाथ है, भगवान के हाथ है। और बाबा क्या कहता, ये छह चीजें आपके पास है, आपके हाथ।
सह
जितना सुख चाहिए उतना सुख सबको दे दो, बिना दिए
नहीं
मिलेगा नहीं।
नहीं मिले। जितना दुख चाहिए दे दो, नहीं मिलेगा।
उतना ही मिलेगा।
हाँ मिलेगा, ठीक है नहीं।
हम्म,
जितना मान चाहिए, जितना अपमान चाहिए, जितना यश चाहिए, जितना अपयश चाहिए, करो। दोगे तो मिलेगा, नहीं दोगे मैं ना देता यश आपको, ना मैं देता अपयश आपको, ना मैं देता सुख आपको, ना मैं दुख देता, ना मैं तुम्हें कोई, कोई भी लाभ हानि देता।
नहीं
और सारे पहले दे दिए हम सबको सबको।
सारे आपको मिलेंगे तब जब आप दोगे, हाँ नहीं दोगे तो नहीं मिलेंगे।
हाँ वही तो कुछ नहीं मिलेगा।
ठीक है नहीं। इन सब के मालिक आप हो, आपकी मर्जी है, आप सुख दो, आपकी मर्जी है आप दुख दो, जो दे, जो चाहिए वो दे दो, बस। मेरे, मेरे ऊपर ये दोष मत लगाओ कि मैं आपको, अ, सुख दिया, मैंने दुख दिया, मैंने यश दिया, भगवान की मर्जी है हमें मान दिलाए, अपमान दिलाए। बाबा कहते मेरा इसमें कोई मतलब नहीं है।
नहीं।
आज जो बात कही है बाबा ने मुरली में सहन करना है। दुख, सुख, मान, अपमान, यश, अपयश, लाभ, हानि आपको
शायद
सहन करना है। ठीक है?
हम्म,
किसको सहन करना होता है और किसको सामना करना होता है?
आत्मा।
आत्मा को सहन करना है और दुखों का सामना।
सामना।
बहुत अच्छी तरह से याद रखना है। हर आत्मा को सहन करना है और इनको सामना करना है। यदि इनको सहन किया तो खुशी और दुख दोनों लेने पड़े, दोनों लेने पड़े।
लेने
और दोनों लेना माना बॉडी कॉन्शियस। आत्मा को न सुख मिलता और ना ही दुख मिलता, ना मान मिलता, ना अपमान मिलता, ना यश मिलता और ना ही अपयश मिलता।
मान।
ये बात हमें बहुत अच्छी तरह बुद्धि को समझानी है। आत्मा के लिए कोई यश नहीं, कोई अपयश नहीं। कोई बुराई करो, कोई बड़ाई करो, कोई खुशी नहीं, कोई दुख नहीं। देह को ये सब चीजें मिलती हैं। और बाबा ने हम आत्माओं को सिखा दिया कि ये सब क्या है, आपका कार्मिक अकाउंट है। आपने जिनको यश दिया हुआ था, सुख दिया हुआ था, मान किया हुआ था, वो सब आपको वो दे रहे हैं, रिटर्न कर रहे हैं।
रिटर्न कर।
क्या खुशी की बात है। आपने उनको दुख दिया था, अपमान किया था, हानि पहुंचाई थी, अब वो आपको दे रहे हैं। क्या दुख की बात है। इतनी सी बात बाबा ने समझाकर हमें दुख सुख से न्यारा कर। ये विधि है न्यारा होने की, ये विधि है सामना करने की। आत्माएं तो सब मेरे बाप के बच्चे, मेरे भाई हैं, वो जो मर्जी करें, परंतु मुझे उनके साथ क्या करना है, क्या करना है उनके साथ जो चाहिए
भाई। अच्छा है काम है। हम्म,
उनके साथ वो करना है जो चाहिए।
नाजुकपना नहीं, नाजुकपना, मैं फलाने स्थान पर नहीं रह सकती हूँ, ये भी नाजुकपना है।
नहीं।
जब पेपर आएगा तो, तो बताना मैं नहीं रह सकती हूँ, बाबा पास कर देगा, ये अच्छी बच्ची है, करेगा।
नहीं।
नाजुकपना नहीं, मैं फलाने स्थान पर नहीं रह सकती हूँ, ये भी नाजुकपना है। इनका स्वभाव ऐसा है, ये ऐसा है, ये वैसा है, ये कुछ भी नहीं रहना चाहिए। कोई कैसा क्यों है,
उसका रोल
उसका रोल है।
उसका पार्ट
और मेरे प्रति ऐसा क्यों है, बाकियों के प्रति तो अच्छा है, मेरे प्रति दुश्मन है, क्यों?
हिसाब
हिसाब किताब है। नो क्वेश्चन, कोई प्रश्न उठ नहीं सकता। मुख से सदैव फूल ही निकले, कांटा नहीं निकलना चाहिए। कितने बच्चों के मुख से कांटे बहुत निकलते हैं, किसको गुस्सा करना भी कांटा है। एक दो में बच्चों की अनबन बहुत होती है, एक दो में बच्चों की अनबन बहुत होती है, देह अभिमान होने के कारण।
अनुभव
क्यों होती है अनबन?
दे
एक दो की खामियाँ देखते हैं, वो ऐसा है, वो ऐसा है, वो ऐसा, अनेक प्रकार की खामियाँ फिर रह जाती हैं। जैसे देखेंगे वैसे बनते जाएँगे, इसलिए फिर सर्विस ढीली पड़ जाती है। बाबा समझते हैं, बाबा समझ जाता है। क्या समझ जाता है?
ये भी ड्रामा।
ये भी ड्रामा अनुसार होता है, ना तो दिमाग खराब हो जाए बाबा का। सुधरना भी तो है। मिलिट्री के लोग जब लड़ाई में जाते हैं तो उनका काम ही है दुश्मन से लड़ना। फ्लड्स होती है तो वो कुछ हंगामा हुआ तो वहां मिलिट्री को बुलाते हैं। फिर मिलिट्री के लोग क्या करते हैं, मजदूरों आदि का काम भी करने लग पड़ते हैं। फिर ये नहीं देखते कि हमने बिल्डिंग हटानी है, दबे पड़े हैं, उनको निकालना है, हम क्यों करें, लेबर को बुलाओ। यहाँ तो ठेकेदार खड़ा हो जाता है, मिस्त्री खड़ा हो जाता है, लेबर का काम है, मेरा काम।
नहीं।
परंतु उस मिलिट्री में
खुद करना।
वही मिलिट्री युद्ध के मैदान में लड़ने के लिए जाती है, वही मिलिट्री मलबे को भी हटाती है, बाढ़ में से भी निकालती है, गड्ढा भी खोदती है। वहाँ ये नहीं होता कि ये काम मैं क्यों करूं।
वहां ये काम ना करना मना।
हाँ।
आगे बाबा ने कहा है गवर्नमेंट की मिलिट्री को ऑर्डर करती है ये मिट्टी सारी भरो, अगर कोई ने कोई ना आया तो गोली के। आप समझ गए?
हम्म, ये हमारा
<laughs> समझ में आया बाबा की बात क्या कहना चाहता है? गवर्नमेंट का ऑर्डर मानना ही पड़े। बाप कहते हैं तुम भी सर्विस के लिए बंधे हुए हो।
बने हुए हो।
समझ गए बात को? बांध दिया है बिना धागे के, बिना रस्सी के, बिना फेरे लिए, या फेरे लिए थे बाबा के साथ।
हम्म,
बाप जहां भी सर्विस पर जाने के लिए बोले झट हाजिर होना चाहिए, नहीं माना तो मिलिट्री नहीं कहेंगे ये हमारी मिलिट्री नहीं है। वे फिर दिल पर नहीं चढ़ सकते। किसके दिल पर चढ़ना है?
बाबा
तो हम बाप के मददगार हो, सबको पैगाम देने में। अब समझो कहाँ बड़ा म्यूजियम खोलते हैं, कहते हैं दस मील दूर है, सर्विस पर तो जाना पड़े ना। दस मील दूर है तो हम क्या करें, दस मील दूर है, जाओ। जिसका राइट हैंड फिर धर्मराज है, उनको श्रीमत पर ना चलने से फिर
गिर पड़े
उसका धर्मराज राइट हैंड है, उसकी सेवा उसका कहना नहीं मानेंगे तो गिर पड़ते हैं। फिर श्रीमत कहती है अपनी आंखों को सिविल बनाओ, अपनी आंखों को क्या करो, सिविल बनाओ।
सिविल बनाओ,
काम पर जीत पाने की हिम्मत रखनी है, काम पर जीत पाने की हिम्मत रखनी है।
हिम्मत रख,
बाबा का हुक्म है अगर हम नहीं मानेंगे तो एकदम चकनाचूर हो जाएंगे। इक्कीस जन्मों की राजाई में रोला पड़ जाएगा। रोला माना
घाटा
रोला दोहे का उल्टा होता है, फायदे की बजाय नुकसान हो जाएगा। रोला माना उल्टा होना चाहिए फायदा और हो जाएगा घाटा, इसलिए रोला शब्द यूज किया। बाप कहते हैं मुझ बच्चों को, बच्चों के बच्चों के बगैर तो कभी कोई जान ना सके। कल्प पहले वाले ही आहिस्ते आहिस्ते निकलते रहेंगे। ये है बिल्कुल नई नई बातें, ये है गीता का युग, परंतु शास्त्रों में इस संगम युग का वर्णन ही नहीं।
हम्म,
गीता ही, गीता को ही द्वापर में ले गए हैं, लेकिन जब राजयोग सिखाया तो जरूर संगम होगा ना। परंतु किसकी भी बुद्धि में ये बातें नहीं हैं। अभी तुम्हें ज्ञान का नशा चढ़ा हुआ है, मनुष्यों को है भक्ति मार्ग का नशा। कहते हैं भगवान भी आ जाए तो भी हम भक्ति को नहीं छोड़े।
नहीं
क्यों? क्योंकि इसी भक्ति से तो भगवान मिला है, इसलिए हम भक्ति बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। ये उत्थान और पतन की सीढ़ी बहुत अच्छी है, तो भी मनुष्यों की आंख नहीं खुलती।
नहीं
माया के नशे में एकदम चकनाचूर हैं। ज्ञान का नशा बहुत देरी से चढ़ता है। पहले तो देवी गुण भी चाहिए। बाप को कोई भी ऑर्डर हुआ तो उसमें आनाकानी नहीं। आपने जो ऑर्डर किया उसमें कोई आनाकानी नहीं करनी है।
नहीं कर
ये मैं नहीं कर सकता हूं, इसको कहा जाता है ना फरमान बरदार। हिंदी में क्या बोलेंगे? नास्तिक। ये उर्दू का शब्द है ना फरमान बरदार, हिंदी में कहेंगे वो नास्तिक है। जो बाप का कहना नहीं मानता है वो नास्तिक। श्री मत मिलती है, ऐसा ऐसा करना है तो समझना चाहिए कि शिव बाबा की श्रेष्ठ मत है, वो है ही सदगति दाता। दाता कभी उल्टी मत नहीं देंगे। बाप कहते हैं मैं इनके बहुत जन्मों के अंत में प्रवेश करता हूँ, इनसे भी देखो लक्ष्मी ऊंच चली जाती है। गायन भी है, फीमेल को आगे रखा जाता है, फीमेल को आगे रखा जाता है।
आगे रख।
पहले लक्ष्मी फिर नारायण, यथा राजा रानी तथा प्रजा हो जाती है। तुमको भी ऐसा श्रेष्ठ बनना है। इस समय तो सारी दुनिया में रावण राज्य है, सभी कहते हैं राम राज्य चाहिए। अब है संगम। जब इन लक्ष्मी नारायण का राज्य था तो रावण राज्य नहीं था।
नहीं।
फिर चेंज कैसे होती है ये कोई भी नहीं जानते। लक्ष्मी नारायण का राज्य था, फिर रावण राज्य कैसे आ गया? कैसे आ गया रावण राज्य?
अवगुण ज़्यादा बढ़ गया तो फिर रावण राजा।
कहां से आ गया वो गुण?
मतलब शक्ति खत्म हो गई ना।
देहाभिमान देहाभिमान आता है ना देह
देह अभिमान आने से अवगुण बढ़ते गए। या कहें कि हमारे अंदर गुणों का इतना अभाव हो गया कि देह अभिमान आ गया और अवगुण बढ़ते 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 चले।
आत्माएं पतित होती गई। सभी घोर अंधियारे में है, समझते हैं कलयुग तो अभी छोटा बच्चा है, रेगड़ी पहन रहा है।
बच्चा।
रेगड़ी समझते हैं, छोटे बच्चे को देखा है, वो ऐसे ऐसे चलता है धीरे धीरे,
गुड
हाँ, घुटनों के बल या ऐसे सरक सरक कर। तो मनुष्य और ही नींद में सोए हुए। वो कहते कलयुग तो अभी शुरू हुआ है भाई। कहते अच्छा आराम करो, कलयुग में अंत में भगवान आएगा तो उसकी बात सुन लेंगे। ये रूहानी ज्ञान रूहानी बाप ही रूहों को देते हैं, राजयोग भी सिखलाते हैं। कृष्ण को रूहानी बाप नहीं कहेंगे, वो ऐसे नहीं कहेंगे कि हे रूहानी बच्चे, कृष्ण कभी नहीं कह सकता हे रूहानी बच्चों। ये भी लिखना चाहिए रूहानी नॉलेजफुल बाप, स्पिरिचुअल नॉलेज, स्पिरिचुअल नॉलेज रूहानी बच्चों को देते हैं।
नॉलेज
बाप समझाते हैं दुनिया में सभी मनुष्य हैं देह अभिमानी। क्यों है देह अभिमानी? मैं आत्मा हूं ये कोई भी नहीं जानते। बाप कहते किसकी भी आत्मा लीन नहीं होती। वो कहते हैं हमारी आत्मा परमात्मा में जाके क्या हो जाएगी?
लीन।
लीन हो जाएगी। बाप कहते हैं किसकी भी आत्मा लीन नहीं होती है।
नहीं।
अभी तुम बच्चों को समझाया जाता है दशहरा दिवाली आदि सब क्या है, एक एक बात समझाई जाती है। दशहरा क्या है, दिवाली क्या है। मनुष्य तो जो भी पूजा आदि करते हैं सब ब्लाइंड फेथ, अंधविश्वास में करते रहते हैं। जिसकी गुड्डी पूजा, जिसको गुड्डी पूजा कहा जाता है, गुड्डे गुड़ियों को क्या करते हैं, नहलाते धुलाते खिलाते पिलाते रहते हैं। पत्थर पूजा कहा जाता है, गुड्डी पूजा कहा जाता है। अभी तुम पारस बुद्धि बनते हो तो पत्थर की पूजा नहीं कर सकते। चित्रों के आगे जाकर माथा टेकते हैं, कुछ भी समझते नहीं है। <clears throat> कहते भी हैं ज्ञान भक्ति वैराग्य। सतयुग त्रेता ज्ञान, द्वापर कलयुग भक्ति, संगम पर मिलता है पुनः ज्ञान जिससे आता है वैराग्य। ज्ञान आधा कल्प चलता चला, फिर भक्ति शुरू हो गई। ज्ञान आधा कल्प चला, फिर क्या शुरू हो गई?
भक्ति
भक्ति शुरू हुई। अब तुमको ज्ञान मिलता है तो भक्ति से वैराग्य आ जाता है।
वैराग्य।
ये दुनिया ही बदलती है। कलयुग में भक्ति है, सतयुग में भक्ति होती नहीं। वहां है ही पूज्य बाप कहते हैं बच्चे तुम माथा क्यों टेकते हो?
तुम माथा क्यों टेकते हो भाई?
क्यों टेकते माथा तो है नहीं बाबा।
हाँ जी,
बाबा का तो माथा ही नहीं।
हाँ बाबा के तो मेरे चरण ना है, तुम माथा क्यों टेकते हो?
हम्म।
आधा कल्प तुमने माथा भी घिसाया, पैसे भी गंवाए, मिला कुछ भी।
कुछ
माया ने एकदम माथा मूड़ लिया, कंगाल बना दिया। फिर बाप आकर सबका माथा ठीक कर देते हैं। अभी आहिस्ते आहिस्ते कुछ यूरोपियन लोग भी समझते हैं। बाबा ने समझाया है, ये भारतवासी तो बिल्कुल तमोगुणी बन गए हैं, वे और धर्म वाले फिर भी पीछे आते हैं, तो सुख भी थोड़ा तो दुख भी,
भारत बात
दुख भी थोड़ा लेते हैं। भारतवासियों को सुख बहुत तो दुख भी बहुत है।
बहुत
शुरू में ही कितने धनवान एकदम विश्व के मालिक होते हैं। शुरू में ही कितने धनवान एकदम विश्व के मालिक होते हैं। और धर्म वाले पहले थोड़े ही आते हैं, पहले धनवान होते हैं, पहले थोड़े ही धनवान होते हैं, पीछे वृद्धि को पाते पाते अभी आकर धनवान हुए हैं। अब फिर सबसे भिखारी भी भारत बना है। भिखारी भी कौन बना है?
भारत
अंध श्रद्धालु भी भारत है। ये भी ड्रामा बना हुआ है, ये भी ड्रामा बना हुआ है।
बना
बाप कहते मैंने जिसको हेवन बनाया वो हेल बन गया, मनुष्य बंदर बुद्धि बन गए, उनको मैं आकर मंदिर लायक बनाता हूं। विकार में बड़े कड़े होते हैं। क्रोध कितना है? तुम्हारे में कोई क्रोध नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मीठे शांत अति मीठे बनो। ये भी जानते हो कोर्टों में कोई ही निकलते हैं राजाई पद पाने वाले। बाप कहते हैं मैं आया हूं तुमको नर से नारायण बनाने।
नारायण
उसमें भी आठ रत्न मुख्य गाए जाते हैं, आठ रत्न और बीच में बीच में क्या होता है?
तो
बाप।
हाँ।
आठ हैं पास विद ऑनर्स, सो भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार आठ भी नंबरवार होंगे। देह अभिमान को तोड़ने में बड़ी मदद चाहिए। देह अभिमान को तोड़ने में बड़ी मेहनत लगती है। देह का भान बिल्कुल निकल जाए। कोई कोई पक्के ब्रह्म ज्ञानी जो होते हैं उन्हों को भी ऐसे होता है। बैठे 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 देह का त्याग कर देते हैं। बैठे बैठे ऐसे शरीर छोड़ते हैं, वायुमंडल एकदम शांत हो जाता है। और अक्सर करके प्रभात के शुद्ध समय पर और <clears throat> अमृत वेले सवेरे सवेरे अक्सर करके प्रभात के शुद्ध समय पर शरीर छोड़ते हैं। रात को मनुष्य बहुत गंध करते हैं, सुबह को स्नान आदि करके भगवान भगवान कहने लगते हैं, हे प्रभु जी दुख हरो। प्रदर्शनी आदि में भी पहले पहले तुम अलफ का परिचय दो, पहले अलफ और फिर बे।
मेरा
अलफ माना अल्लाह और बे माना बादशाह।
बादशाह
बाप तो एक ही निराकार है, बाप रचयिता ही बैठ रचना के आदि मध्य अंत का ज्ञान समझाते हैं। वही बाप कहते हैं माम एकम याद करो, मुझ एक को याद करो।
या
दे के सब संबंध छोड़ अपने को आत्मा समझ, मुझ एक बाप को याद करो। बाप का परिचय तुम देंगे, बाप का परिचय तुम देंगे।
तुम दे।
पहले बाप का निश्चय पक्का हो जाए तब बाप को समझ लिया, फिर कोई प्रश्न नहीं उठ सकता।
चाकर को समझ लिया, बाप को समझ लिया, फिर कोई प्रश्न उठेगा नहीं। बाप का परिचय देने बिगर बाकी तुम तिक तिक बहस करते रहो, खूब करते रहो, तो उसमें तुम्हारा टाइम बहुत वेस्ट हो जाता है, गला ही घुट जाता है। पहली पहली बात <clears throat> पहली पहली बात क्या है?
अल्लाह।
अलफ को उठाओ, अलफ का परिचय दो। अलफ माना
अल्लाह।
बिल्कुल सिंपल, तिक तिक करने से समझ थोड़े सकते हैं, बिल्कुल सिंपल रीति और धीरे से बैठ समझाना चाहिए। जो देही अभिमानी होंगे वही अच्छा समझा सकेंगे। बड़े बड़े म्यूजियम में अच्छे अच्छे महारथी, अच्छे अच्छे महारथी, अच्छे अच्छे समझाने वालों को मदद देनी पड़े। थोड़े रोज अपना सेंटर छोड़ मदद देने आ जाना है। पिछाड़ी में सेंटर संभालने कोई को बिठा दो, अगर गद्दी संभालने लायक कोई भी ना है तो आप समान नहीं बनाया है तो बाप समझेंगे ये बच्चे कोई काम का। बाबा तो एकदम फेल कर देता है भाई। सर्विस नहीं की, बाबा को लिखते हैं सर्विस छोड़ कैसे जाएं, और ये बाबा हुक्म करते हैं फलानी जगह प्रदर्शनी है, सर्विस पर जाओ। अगर गद्दी लायक किसको नहीं बनाया है तो तुम किस काम के। बाकी तो सब घोड़े सवार प्यादे हैं, सबको सर्विस में मदद देनी है। इतने वर्ष में तुमने किसको आप समान नहीं बनाया है तो क्या करते थे तक? एक भी ऐसा नहीं बनाया जो मुरली पढ़ सके। डांट मार रहे हैं। इतने वर्ष में तुमने किसी को अपने बराबर नहीं बनाया तो क्या करते थे? रोटियां खाने के लिए बैठे हुए थे बस। इतना समय में मैसेंजर नहीं बनाया, संदेश देने के लायक नहीं बनाया कोई बनाया है।
जो सेंटर्स संभाले, कैसे मनुष्य आते हैं जिससे, जिनसे बात करने का भी अक्ल चाहिए। मुरली भी जरूर रोज पढ़नी है, छुट्टी नहीं करनी है। अथवा शून्य, या तो पढ़ो या मुरली नहीं पढ़ी तो गोया एब्सेंट। तुम बच्चों को सारे विश्व पर घेराव डालना है, तुम सारे विश्व की सेवा करते हो ना, पतित दुनिया को पावन बनाना। सभी को मुक्ति, जीवन मुक्ति धाम का रास्ता बताना है, दुख से सबको छुड़ाना है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, बहुत मीठे शांत अति मीठे स्वभाव का बनना है, कभी भी क्रोध नहीं करना है, अपनी आँखों को बहुत बहुत सिविल बनाना है।
नहीं।
बाबा जो हुक्म करे उसे फौरन मानना है, सारे विश्व को पतित से पावन बनाने की सेवा करनी है, अर्थात घेराव करना है।
करनी।
वरदान, अपने महत्व व कर्तव्य को जानने वाले सदा जागती ज्योत भव। आप बच्चे जग की ज्योति हो, आपके परिवर्तन से विश्व का परिवर्तन होना है, इसलिए बीती बातों को क्या करो, बिंदी लगाओ, फुल स्टॉप लगाओ। अपने महत्व व कर्तव्य को जानकर सदा जागती ज्योत बनो। आप सेकंड में स्वयं परिवर्तन से विश्व परिवर्तन कर सकते हो, सिर्फ प्रैक्टिस करो। अभी अभी कर्म योगी, आप सेकंड में स्वयं परिवर्तन से विश्व परिवर्तन कर सकते हो, सिर्फ प्रैक्टिस करो। अभी अभी कर्मयोगी, कर्म करते हुए बाबा की याद में, अभी अभी कर्मातीत स्टेज, कर्म के प्रभाव से मुक्त।
जैसे आपकी रचना कछुआ सेकंड में सारे अंग समेट लेता है, ऐसे आप मास्टर रचता समेटने की शक्ति के आधार से सेकंड में सर्व संकल्पों को समाप्त कर एक संकल्प साथ रहना है। स्लोगन है, लवलीन स्थिति का अनुभव करने के लिए स्मृति विस्मृति की युद्ध समाप्त करो।